हेलो दोस्तों, मैं prashant और कल 20 नवंबर को महाराष्ट्र में स्टेट असेंबली है, उसके कारण से मार्केट बंद रहेगा। तो यहाँ पे हम एनालिसिस करेंगे 21 नवंबर को हमें क्या ट्रेडिंग सेटअप और स्ट्रेटजी अप्लाई करना है। लेकिन अगर हम आज 19 नवंबर के मूव को देखें तो मूव आपको काफ़ी शॉकिंग लगेगा। क्यों मैं शॉकिंग बोल रहा हूँ, उसके पीछे का रीजन है। मोस्ट ऑफ द टाइम लगभग आपका 70 टू 80% टाइम मार्केट आपका पॉजिटिव साइड की तरफ रहा, लास्ट में जाके मार्केट आपका निगेटिव रहा है और जितना भी गेन था उसमें से मैक्सिमम गेन इसने लूज कर दिया। उसके पीछे का रीजन क्या है? उसके पीछे का रीजन एक न्यूज है जो कि ग्लोबल मार्केट से आया है। क्या न्यूज आया है? यूक्रेन ने पहली बार रसिया पे बड़े मिसाइल के साथ अटैक करा है और कहानी यहीं पे खत्म नहीं होता। रसिया ने रिटेलिएशन करा है और अपने एटॉमिक मिसाइल यूजेज पॉलिसी में चेंज करा, उस चेंज को अप्रूवल भी दे दिया गया है। मतलब रसिया यहाँ पे यूएस को डायरेक्ट थ्रेट दे रहा है और यूएस मार्केट के साथ साथ हमारा इंडियन मार्केट भी रसिया के थ्रेट को सीरियसली लिया है और मार्केट में फॉल आया है। पहला रीजन तो ये है। दूसरा रीजन, स्टेट असेंबली इलेक्शन है, ज़्यादा इंपैक्ट तो नहीं रहता है, लेकिन मार्केट थोड़ा ही सही इसको लेके नर्वस जरूर है और उसके कारण से भी लास्ट में हमें सेलिंग देखने को मिला है। लेकिन इस फॉल में भी थोड़ा बहुत पॉजिटिव है। क्या पॉजिटिव है? सबसे पहले इसको क्लियर कर देता हूँ। मार्केट ने क्या करा है, जैसे तैसे ही सही 200 डे एसएमए को होल्ड करा है और एज ए सपोर्ट के रूप में ट्रीट करा है। दूसरा पॉइंट, मार्केट जैसे तैसे ही सही 23,500 के लेवल को एज ए सपोर्ट के रूप में ट्रीट करा है। तो ये दो चीज मार्केट को हिंट दे रहा है कि मार्केट में रिकवरी आ सकता है। और मार्केट में जो आज जो कैंडल बना है वो कैंडल हमें दिखा रहा है या फिर लास्ट में जो मूव आया न्यूज के बेसिस पे वो दिखा रहा है कि फॉल आपका कंटिन्यू रहेगा। तो कल शुक्र है कि हॉलीडे है तो पूरा सबको सोचने समझने का टाइम मिल जाएगा। तो सीधे 21 नवंबर को क्या मार्केट में फॉल रहेगा या फिर मार्केट फिर से अपसाइड जाने को तैयार है, आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा और हम इसी पॉइंट को इस वीडियो में डिटेल से करेंगे डिस्कस। उससे पहले अगर हम प्रीवियस 5 मिनट टाइम फ्रेम वाले चार्ट को देखें, सपोर्ट रेजिस्टेंस को एनालाइज करें तो देखिए मार्केट आज तो सपोर्ट रेजिस्टेंस को काफ़ी बखूबी फॉलो किया है, चाहे Nifty हो, bank Nifty हो, आपका सेंसेक्स हो या फिर आ, फिन Nifty हो, सबको अच्छे से फॉलो किया। बस सपोर्ट रेजिस्टेंस के बेसिस पे आपको काम करने की जरूरत थी। तो चलिए आते हैं Nifty के डेली चार्ट पे और देखते हैं 21 नवंबर को हमें क्या ट्रेडिंग सेटअप और स्ट्रेटजी अप्लाई करना है। तो हम वापस आ गए हैं Nifty के डेली चार्ट पे और Nifty के डेली चार्ट पे अगर हम लास्ट दो दिन के मूव को एनालाइज करें तो मार्केट ने अपना एक सपोर्ट बना दिया इमीडिएट ही सही और अपना एक रेसिस्टेंस भी बना दिया है। कल मार्केट इस सपोर्ट को टच करा था, जो कि आपका है 23,350 से 400 के रेंज का। और आज मार्केट ने क्या करा, 23,800 का जो रेसिस्टेंस है इसको भी टच करा, यानी लास्ट दो दिन में मार्केट रेजिस्टेंस को भी टच करा है और सपोर्ट को भी टच करा है और पूरी तरीके से डिफाइन कर दिया है कि मार्केट का सपोर्ट कहाँ पे, रेजिस्टेंस कहाँ पे। अब किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, मार्केट ने खुद आपको बता दिया है। अब यहाँ पे हमें करना क्या है, सबसे पहले मार्केट ने जो खुद सपोर्ट रेसिस्टेंस बताया है उसके बेसिस पे कैसे काम करना मैं आपको जल्दी से एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो मार्केट अगर आपका इस रेजिस्टेंस करीब आता है तो जहां कहीं भी आपने बाई किया है सबसे पहले वहां से आपको क्या करना, प्रॉफिट बुक करना, ठीक है। और अगर मौका मिलता है, रिवर्सल आता है, तो यहाँ पे बिकवाली वाला भी स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। और अगर मार्केट सपोर्ट करीब आता है तो अगर आपने इससे पहले जहां कहीं भी सेल करा है आपको प्रॉफिट बुक डेफिनेटली करना है। और अगर मार्केट में रिकवरी या फिर रिवर्सल आता है तो बाई साइड वाला भी स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से सपोर्ट रेसिस्टेंस को आपको प्ले करना। जब भी मार्केट आता है, जरूरी नहीं है कि 21 नवंबर को आएगा ही आएगा सपोर्ट या रेजिस्टेंस के करीब, नहीं भी आ सकता है, ट्वेंटी सेकेंड, ट्वेंटी थर्ड को आ सकता है। तो जब कभी भी इस लेवल या इस लेवल पे आता है तो आपको एक ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी जरूर मिलेगा और उस ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी को छोड़ना नहीं है। अब मार्केट देखिए 23,500, 507 के करीब क्लोजिंग दिया है, वो भी आफ्टर सेटलमेंट। तो इसलिए मैंने बोला कि जैसे तैसे होल्ड करा और 200 डे एसएमए को भी जैसे तैसे होल्ड करा है। तो हमें 21 नवंबर को देखना है कि मार्केट अगर इस दोनों को वाकई एज ए सपोर्ट के रूप में ट्रीट कर लेता है स्टार्टिंग का फर्स्ट 30 मिनट या फिर 1 आवर, तो वाकई मार्केट इसको सपोर्ट मान लेगा और मार्केट में हमें एक ठीक ठाक सा रिकवरी देखने को मिलेगा। और अगर ऐसा नहीं होता है, मार्केट फर्स्ट 30 मिनट, 15 मिनट या फिर 1 आवर के अंदर इस सपोर्ट को तोड़ के नीचे जाता है, दैट मीन्स टू ये सपोर्ट आपका कन्वर्ट हो जाएगा रेसिस्टेंस में। फिर मार्केट क्या करेगा, इस लोअर लेवल यानी 23,350 से 400 के रेंज के आसपास Nifty आपको देखने को मिलेगा। समझ में आ गया इतना? अब सपोर्ट रेजिस्टेंस कहाँ कहाँ पे है वो मैं आपको बता देना चाहूंगा 21 नवंबर के लिए। तो मार्केट 23,550 के ऊपर निकलता है तभी बायर्स में कुछ हमें कॉन्फिडेंस देखने को मिलेगा, और 23,450 के नीचे जाता है तो सेलर्स में कॉन्फिडेंस देखने को मिलेगा। उसके अकॉर्डिंग आप अपना स्ट्रेटजी रेडी कर सकते हैं। बाकी आगे हम डिटेल से बात करेंगे। चलते हैं सीधे इसके ऑप्शन चेन पे। तो यहाँ पे हम पहुंच चुके हैं Nifty के ऑप्शन चेन पे और 21 नवंबर को Nifty का वीकली एक्सपायरी भी है। अब एनएससी पे Nifty इकलौता रह गया जिसका वीकली एक्सपायरी है, सबने इसका साथ छोड़ दिया, छोड़ा साथ छोड़ा नहीं है, छुड़वाया गया है। तो चलिए अब यहाँ पे वीकली एक्सपायरी के दिन क्या ट्रेडिंग सेटअप और स्ट्रेटजी तैयार करना वो भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले सपोर्ट रेसिस्टेंस के ऊपर बात करें तो मैंने कल ही बताया था 23,600, 700 और 800 ये तीनों आपका रेसिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। कल भी था, आज भी है।
23,500 लेवल पे फाइट कल भी कंटिन्यू था, आज भी कंटिन्यू है। 51 लाख कॉल राइटर्स के अगेंस्ट 47 लाख पुट राइटर्स, मतलब इस लेवल पे ना पुट राइटर्स हार मानने को तैयार है ना कॉल राइटर्स। देखना ट्रैप में कौन फंसते हैं, उसके बेसिस पे ये आपका डायरेक्शन देगा। पुट राइटर्स ट्रैप में फंसे तो मार्केट का डायरेक्शन नीचे, कॉल राइटर्स ट्रैप में फंसे तो मार्केट का डायरेक्शन ऊपर। उसके बाद सपोर्ट की अगर हम बात करें तो 23,500 के नीचे 23,400, 300 और 200, ये तीनों लेवल सपोर्ट के रूप में काम कर रहा है। लेकिन अगर हम सपोर्ट रेसिस्टेंस में स्ट्रेंथ की बात करें तो अब कॉल राइटर्स धीरे धीरे अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहे हैं। मतलब मार्केट में अगर बिग मूव आता है और मार्केट का प्रोबेबल मूव, जो नेचुरल मूव अभी हम बोल सकते हैं, वो आपका डाउन साइड की तरफ रह सकता है अगर हम ऑप्शन चेन की माने तो। तो चलिए इसके स्ट्रेटजी पे करते हैं फोकस। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप इंट्राडे स्ट्रेटजी सीखना चाहते हो तो बेहतरीन मौका है, बिल्कुल फ्री में सीख सकते हो। कैसे? यहाँ पे हमारा इंट्राडे ट्रेडिंग स्ट्रेटजी कोर्स है। ये कोर्स है आपका 3000 का, लेकिन ये कोर्स आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। कैसे मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट? इसके लिए आपको Dhan, Zerodha, Upstox और एंजल वन, चारों में से जो भी सही लगता है वहां पे ट्रेडिंग डीमेट अकाउंट ओपन करना है। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। बस एक बात का ध्यान रखना है कि अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से ट्रेडिंग और डीमेट अकाउंट ओपन करेंगे तभी ये सर्विसेज फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, अदरवाइज जो चार्जेज हैं वो पे करने पड़ जाएंगे। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो फ्री में इन चारों में ट्रेडिंग डीमेट अकाउंट ओपन करने के साथ साथ इस कोर्स को भी फ्री में एक्सेस कर सकते हो। Nifty में अगर हम सपोर्ट रेसिस्टेंस के ऊपर फोकस करें तो काफी क्लियरिटी है, 23,565 के ऊपर निकलता है तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस को तोड़ेगा, अगले रेजिस्टेंस की तलाश करेगा। अगला रेजिस्टेंस होगा कहाँ पे? 23,600 के ऊपर, 625 के आसपास एंड 23,685 के करीब। 23,200 सपोर्ट है, इस सपोर्ट से रिवर्सल आता है तो कॉल ऑप्शंस वाला स्ट्रेटजी बनाने का आपको भरपूर मौका मिल सकता है। 23,460 इस सपोर्ट को ब्रेक करके अगर मार्केट नीचे आता है तो अगले सपोर्ट की तलाश करेगा, वो होगा 23,400 एंड 23,335। 23,700 रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस करीब आता है, प्रॉफिट बुकिंग कारण से मार्केट फॉल आ सकता है। सो पुट ऑप्शंस वाला स्ट्रेटजी यहाँ पे आप तैयार कर सकते हो। सो ओवरऑल Nifty में क्या करना है 21 नवंबर को समझ में तो आ ही गया होगा। चलिए चलते हैं bank Nifty के ऊपर। तो हम पहुंच चुके हैं bank Nifty के डेली चार्ट पे और मैंने आपको पहले ही क्लियरली बोल दिया है कि bank Nifty ऊपर जाने को तैयार है, लेकिन इसको ऊपर जाने नहीं दिया जा रहा। जिस दिन इसको हिंट मिलेगा ये आपको कुछ दिनों में ही अपने हाई के करीब देखने को मिल जाएगा और इसीलिए सब कुछ निगेटिव होने के बावजूद भी लगातार तीन दिन आपका ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन करा है और लगातार तीन दिन से मार्केट क्या कर रहा है, आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। प्रीवियस लो यहाँ पे, इससे ऊपर यहाँ पे, that means to higher low, फिर इससे ऊपर यहाँ पे।
मतलब हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन दिखा रहा है कि मार्केट में कहीं ना कहीं बायर्स में कॉन्फिडेंस जरूर है। और अभी अगर हम मार्केट की बात करें तो मार्केट क्लियर कट आपका टू पार्ट में डिवाइडेड है। बैंक आपका अलग चल रहा है, आईटी अलग चल रहा है, यानी बैंक आईटी आप एक साथ ले सकते हो। उसके अलावा पूरा का पूरा मार्केट एक अलग चल रहा है, जिस कारण से bank Nifty में स्ट्रेंथ दिख रहा है और Nifty में कमजोरी हमें देखने को मिल रहा है। तो जब पूरा का पूरा का मार्केट का एक डायरेक्शन होगा तो मार्केट में एक पॉजिटिव सेंटिमेंट आ सकता है, इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। और यही छोटी-छोटी बारीकियां मैं आपके साथ शेयर करते रहता हूं ताकि आपको सब कुछ क्लैरिटी के साथ समझ में आ जाए। तो जो भी लोग पहली बार हमारे चैनल पे विजिट किए हैं, जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन साथ में जरूर दबा दीजिएगा ताकि जो भी हमारा एनालिसिस होता है सही टाइम पे आपके पास पहुंच जाए और आपको स्ट्रेटजी बनाने में ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा बहुत जरूर हेल्प करेगा। तो अब हमें bank Nifty में सपोर्ट रेसिस्टेंस को आइडेंटिफाई करना, तो यहाँ भी सपोर्ट रेसिस्टेंस के ऊपर बात करें तो सबसे पहले 50,000 का जो लेवल है एक आपका इमीडिएट और स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनता हुआ दिख रहा है, क्योंकि लगातार दो दिन से इसके ऊपर हमें क्लोजिंग मिल रहा है। और ऊपर में अगर हम बात करें तो 51,000 का जो लेवल है ये आपके लिए रेसिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ दिख रहा है। तो जैसे Nifty में सपोर्ट रेसिस्टेंस को डिफाइन करा, वैसे bank Nifty ने भी बखूबी सपोर्ट रेसिस्टेंस को डिफाइन कर लिया है। अब bank Nifty में फ्रेश खरीदारी अगर आपको कंप्लीटली सेव करना है तो 51,000 के ऊपर अगर क्लोजिंग दे देता है तो यहाँ पे एक फिर से फ्रेश 500 पॉइंट का अपसाइड मूव आ सकता है, यानी तो 1000 पॉइंट का भी आ सकता है। तो इसके लिए 51,000 के ऊपर क्लोजिंग चाहिए, जिससे अभी बहुत दूर है। और 50,000 के नीचे क्लोजिंग मिलता है तो फिर से मार्केट में आपका 500 से 1000 पॉइंट का फॉल देखने को मिल सकता है। मतलब अब बिग मूव के लिए आ, bank Nifty को 50,000 के नीचे जाना पड़ेगा, यानी तो 51,000 के ऊपर जाना पड़ेगा। क्लियर है? और आज के कैंडल के ऊपर अगर हम बात करें तो ऊपर में लॉन्ग टेल दिखा रहा है कि अभी भी रेसिस्टेंस के करीब बायर्स थोड़े से कमजोर हो रहे हैं और अभी भी मार्केट में जो डोमिनेशन है वो सेलर्स का ही चल रहा है और स्ट्रेंथ आपका सेलर्स के पास है। तो फिर से बता रहा हूं कि अगर मार्केट में आपको सेल करना है तो Nifty से ज़्यादा bank Nifty को प्रेफर कीजिएगा। bank Nifty में अगर आप सेल करते हैं तो कभी भी ट्रैप कर सकता है और बुरी तरीके से आपको फंसा सकता है। इसलिए सेल कहाँ करना है? Nifty में। बाई करना है, बाई कहाँ करना है? Bank Nifty में। Nifty में अगर आप बाई करोगे तो बुरी तरीके से फंस सकते हो। सो याद कर लेना, buy Nifty, sorry buy bank Nifty and sell Nifty. तो चलिए अब हम चलते हैं इसके ऑप्शन चेन पे और देखते हैं वहां पे क्या कुछ स्ट्रेटजी हमें अप्लाई करना। Bank Nifty के ऑप्शन चेन में अगर हम देखें तो वॉल्यूम तो यहाँ पे ड्रास्टिकली डिक्रीज हो गया क्योंकि वीकली एक्सपायरी हो गया है खत्म, तो ज़्यादा वॉल्यूम है नहीं, तो इसलिए ऑप्शन चेन का उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रह गया पहले जितना। लेकिन 51,000 के ऊपर अगर हम बात करें तो ये रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है क्योंकि यहाँ पे 20 लाख कॉल राइटर्स है। और सरप्राइजिंग क्या है कि यहाँ पे 14 लाख पुट राइटर्स भी बैठे हुए हैं।
ये आइदर ट्रैप में फंसे हुए हैं या फिर कुछ ज़्यादा ही कॉन्फिडेंस में है कि मार्केट 51,000 के ऊपर निकलने वाला है। तो अगर ये पुट राइटर्स ट्रैप में फंस गए तो मार्केट आपका सीधे आ, नीचे साइड की तरफ आ सकता है। और अगर बाई चांस ये 20 लाख कॉल राइटर्स ट्रैप में फंस गए तो मार्केट 51,000 के ऊपर क्लोजिंग दे सकता है। सपोर्ट की अगर हम बात करें तो सपोर्ट आपका 50,000 के लेवल पे दिख रहा है, मतलब सपोर्ट 50,000 एंड रेजिस्टेंस 51,000, जो कि हमने टेक्निकल चार्ट पे बताया था। ऑप्शन चेन भी उसी चीज को रिपीट कर रहा था। तो चलिए चलते हैं सेंसेक्स के ऊपर। तो सेंसेक्स के अगर हम डेली चार्ट पे बात करें तो कल ही मैंने बताया था कि सेंसेक्स अपने क्रूशियल लेवल के करीब है, और वो क्या था, वो था आपका 200 day SMA, that means 200 day simple moving average. और मैंने बोला था 200 डे सिंपल मूविंग एवरेज तोड़ा, दैट मीन्स टू 77,300, या फिर और सेफ्टी के लिए बोला था 77,200, इसको तोड़ा तो फर्दर फॉल कंटिन्यू रहेगा। लेकिन ऐसा हुआ कुछ नहीं, मार्केट 200 डे SMA को होल्ड कर लिया और इसको अभी भी, कल भी एज ए सपोर्ट के रूप में ट्रेड कर रहा था काफी हद तक, और आज भी एज ए सपोर्ट के रूप में ही ट्रेड कर रहा है। तो हमें ध्यान रखना है कि अगर सेंसेक्स 77,300 के नीचे जाता है तो फ्रेश बिकवाली का मौका आपको मिल सकता है और मार्केट में फॉल आ सकता है 200 से 300 पॉइंट, यानी मार्केट आपका कहां तक जा सकता है 77,000 करीब। तो जब भी ऐसा मौका मिलता है इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर सकते हैं। वैसे अगर हम कैंडल पे फोकस करें तो ऊपर में आपका शेडो दिख रहा, ऊपर में शेडो या फिर टेल का मतलब है कि बायर्स में कमजोरी है और सेलर्स में यहाँ पे हमें अभी भी स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है। तो अभी भी Nifty हो, Bank Nifty हो, फिन Nifty हो, सेल इन राइज वाला स्ट्रेटजी आप अप्लाई कर सकते हैं। सॉरी, Bank Nifty छोड़ के, Bank Nifty मत कीजिएगा, सेल इन राइज Nifty में कर सकते हैं और सेंसेक्स में भी ये काम आप कर सकते हैं काफ़ी हद तक। और यहाँ पे रेसिस्टेंस के ऊपर अगर हम बात करें तो 77,700 इसके ऊपर निकलता है तो बायर्स में कॉन्फिडेंस आएगा, जिनको भी बाइंग करना 77,700 के ऊपर ही बाई साइड वाला स्ट्रेटजी बनाएगा, क्योंकि यही पहला हर्डल है, इसके ऊपर निकलने पे बायर्स में जो भी कॉन्फिडेंस आना होगा आएगा। तो चलिए टाइम आ गया है बात करने का फिन Nifty के डेली चार्ट पे। फिन Nifty के डेली चार्ट पे अगर हम फोकस करें तो Bank Nifty का टू कॉपी है, मतलब यहाँ भी हमें स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है और काफी हद तक बोल सकते हैं लगातार तीन दिन से ये आपका हायर हाई परफेक्ट तो नहीं है लेकिन बोला जा सकता है, और हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन करा है और ये बायर्स के स्ट्रेंथ को रिफ्लेक्ट कर रहा है। और जो मैंने बताया था 23,000 क्रूशियल लेवल है, इससे अब काफी ऊपर निकल चुका, मतलब अपने क्रूशियल सपोर्ट लेवल से 400 पॉइंट ऊपर है। दैट मीन्स तो अगर फिन Nifty में 400 पॉइंट का फॉल भी आता है कोई टेंशन नहीं है। पैनिक बटन कब दबेगा 23,000 के नीचे, जिसके चांसेस कम लग रहे हैं अगर मूड माहौल ठीक रहा तो, ग्लोबल मार्केट में तेजी नहीं आया तो, सॉरी ग्लोबल मार्केट में मंदी नहीं आया तो।
यहाँ पे अगर आपको खरीदारी करना है तो 23,450 या फिर और सेफ जाना चाहते हैं 23,500 इसके ऊपर निकलता है तो बायर्स में कॉन्फिडेंस आएगा, खरीदारी वाला स्टेप ले सकते हैं। नहीं तो 23,350 के नीचे जाएगा तो सेलर्स में कॉन्फिडेंस आएगा और बायर्स का कॉन्फिडेंस थोड़ा सा हिलेगा, सो बिकवाली का मौका मिल सकता है। तो चलिए चलते हैं मिड कैप Nifty के फाइव मिनट टाइम फ्रेम वाले चार्ट पे। मिड कैप Nifty के ऊपर अगर हम फोकस करें तो यहाँ पे देख सकते हैं सपोर्ट रेसिस्टेंस को हमने क्लियरली आइडेंटिफाई कर लिया और यहाँ पे हमारा जो रेसिस्टेंस है वो 12,150 के लेवल पे एग्जैक्ट है, यानी ये रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। और अगर हम सपोर्ट के ऊपर फोकस करें तो सपोर्ट देखिए 12,100 के साइकोलॉजिकल लेवल पे है, तो सपोर्ट रेजिस्टेंस में क्लैरिटी है। अब हमें करना क्या, मार्केट रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो ब्रेकआउट कहलाएगा, यहाँ पे बाई साइड वाला स्ट्रेटजी बनाने का मौका मिल सकता है। और सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे आता है तो सेल साइड वाला स्ट्रेटजी बनाने का मौका आपको मिल सकता है। रेसिस्टेंस से नीचे आता है, रिवर्सल ले लेता है, तो इस सपोर्ट को टच करने की कोशिश करेगा, यहाँ भी आपको सेल साइड की तरफ जाने का मौका मिल सकता है। और इस सपोर्ट से अगर रिवर्सल लिया, इसके भी चांसेस हैं, तो बाई साइड की तरफ जाने का मौका मिल सकता है। मतलब मार्केट अगर इस रेजिस्टेंस या सपोर्ट कहीं पे आता है तो आपको ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा, इसके बीच में कुछ काम नहीं करना, इस बात को ध्यान रखना। और जो लोग वीडियो रेगुलर देखते होंगे उनको ये चीज़ पता ही है। तो चलिए अब हम बात करते हैं Bank Nifty, सेंसेक्स और FinNifty के डिटेल स्ट्रेटजी पे। वहीं अगर हम Bank Nifty के ऊपर बात करें तो काफी क्लियरिटी है, 50,700 इसके ऊपर निकलता है, मार्केट अगले रेजिस्टेंस की तलाश करेगा, वो है 50,850 एंड 50,950 के करीब हमने रखा है। इन 51,000 से पहले हम जा रहे हैं सारा प्रॉफिट बुक खत्म हो जाए, क्योंकि 51,000 एक हर्डल है और वहां पे जाने के बाद प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है। 50,000 एक क्रूशियल सपोर्ट है, आने के चांसेस कम है, आता है तो यहाँ से रिवर्सल आएगा, सो कॉल ऑप्शंस वाला स्ट्रेटजी चाहो तो रेडी कर सकते हो। 50,500 ये सपोर्ट है, इस सपोर्ट को तोड़ता है तो एक साइकोलॉजिकल लेवल ब्रेक होगा, अगले सपोर्ट की तलाश करेगा, वो है 50,350 एंड 50,200। 51,200 एक रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके आता है तो पुट ऑप्शंस वाला स्ट्रेटजी बनाने का मौका मिल सकता है। सो ओवरऑल Bank Nifty में क्या काम करना है समझ में तो आ ही गया होगा। चलिए चलते हैं सेंसेक्स के ऊपर। यहाँ पे ट्रिपल सेवन डबल जीरो यानी सेवेंटी सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड एक हर्डल है, इसके ऊपर निकलता है, मार्केट अगले रेजिस्टेंस की तलाश करेगा जो कि होगा 78,000 से जस्ट पहले 77,950 एंड 78,250 से three sorry seventy eight thousand three hundred. Seventy six thousand एक सपोर्ट है, यहाँ पे आता है तो रिवर्सल देखने को मिल सकता है। सो कॉल ऑप्शंस वाला स्ट्रेटजी अगर आप कंफर्टेबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। Seventy seven thousand four hundred support है और आज का लो भी है, यानी 19 नवंबर का लो भी है, इसको ब्रेक करता है तो अगले लो यानी अगले सपोर्ट की तलाश करेगा जो कि होगा seventy seven thousand one fifty and seventy six thousand nine hundred के आसपास। 78,500 पे हर्डल है, रेजिस्टेंस है, यहाँ पे आता है तो पुट ऑप्शंस वाला स्ट्रेटजी बनाने का मौका मिल सकता है। सो ये तो हो गया सेंसेक्स में। अब चलते हैं FinNifty.
23,450 ये रेजिस्टेंस इसके ऊपर निकलता, अगले रेजिस्टेंस की तलाश करेगा जो कि 23,515 585, 23,100 यानी 23,100 ये सपोर्ट है, इस सपोर्ट को ब्रेक करके ऊपर निकलता है, यानी इस सपोर्ट को ब्रेक नहीं करता है, इस सपोर्ट से रिवर्सल आ सकता है। सो कॉल ऑप्शंस वाला स्ट्रेटजी कर सकते हो रेडी। 23,350 सपोर्ट है, इसको ब्रेक करके नीचे आता है, अगले सपोर्ट की तलाश करेगा और यहाँ पे आपको सेल साइड की तरफ जाने का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। और अगला सपोर्ट कहाँ पे 23,285 एंड 23,215 से 200 का साइकोलॉजिकल लेवल। 23,650 से लेके 700 ये आपका रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ पे आता है तो गिरावट आ सकता है। सो पुट ऑप्शंस वाला स्ट्रेटजी रेडी कर सकते हो। सो ये सारा काम करना है Nifty, bank Nifty, Sensex, fin Nifty और मिड कैप Nifty में। सो दैट्स ऑल, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।